मेरे कॉलेज में मेरा दोस्ता ओभी सी विस जांगिड़ तो मुझे पता निदा कि वा जांगिड़ है मैं लगा शुरुवात के दुनों में कॉलेज में तो मैं उसके साथ अच्छा दोस्त बन गया हो मेरा मुझे रिडियर्वेशन के ओंपर थोड़ा मैं क्रिटीख हो क्रिटीसिजम के क्रिटीक हो वाइ क् impressive अंची और में गया ह nasal कि में उसको मेरे यह औप होंपर रिफियर्वेशन के इपर अचेगं है तो वो इतना भड़का जैसे कि किसी नी अन्जान से भड़क गया हो वो दोस्त दोस्त बूल गया राइट उसके पिता जी भी IES एपिसर उसके पिता जी भी IES एपिसर उसकी मम्मी भी I.E.R.S. अब ऐसे लोग OBC की रिजरवेशन के पर भड़कते हैं यानि जो रिजर्वेशन का बेनिफिट उठा चुके हैं वो ही ऐसे लोग है जो रिजर्वेशन चाहते हैं कि यह चलती रहे ऐसे ही है ना वो लोग जिनको नहीं मिली उनको तब पता ही नहीं है रिजर्वेशन होती ही क्या है वो तो बिचारे इस उस ख़ाब में बैठे है कि किसी दिन सरकार हमारे पास आएगी और किस दिन हमारा कुछ कर ल्यान होगा किसी कोई अगर ट्राइबल एरिया में जाके यह कए कि भाई एस्टी हो तुम रिजर्वेशन लेते होगे सरकारी नोकर होगा तो मैं वो कहेगा होत तब तक जो सब्संसकार कि ऊजाते हुए कि हमारा क्रिटीक और हिए जैसे कि मारकस ने काथ वे कैपलीज्म मेरा क्रिटीक नहीं है मेरा क्रिटीक थो आपम ब्वॉद उफ प्रोडक्शन आप लोगों कि उंगलिया काट के काम करते हो मैं तो इसकी खिलाफ बोल रहा हूं मै तो उस system के खिलाफ बोल रहा हूँ जिसमें आप उंगली कटवा के बच्चों से काम करवा रहे हो इसी तरीके से general आदमी को कभी नहीं कहना चाहिए कि reservation खराब है उसको यह कहनी चाहिए कि reservation जिनको मिलनी चाहिए वो खड़े हो और जिनको मिल रही है उनके खिलाफ खड़े हो क्योंकि जिनको मिल रही है ना वो नलायक इंसान है वो हगदार ही नहीं है तो जिस दिन वो खड़े हो जाएंगे general community के लिए होगा प्यार तो general community को क्या करने कि आवे सकता है मैं बताता हूं counter hegemony ठीक है यानि एक हैजीमनी का मतलब क्या होता है ऐसा नहीं कि पोल साइज वो माग रहे है गुजर वो माग रहे है साउथ इंडिया की community वो माग रहे है तो supreme court परेशान बार्लेमेंट परेशान किस किस कि दे राइट और जिनको नहीं मिल रही है ना हम उनको देने देंगे हम क्या करेंगे जंगलों में जाके उन लोगों को निकाल के लेंगे कि तु उस दिन क्या होगा counter hegemony यानि जिस ऐसी हम जो मतलब जिसकी मतलब मैंने बोलना hegemony यानि परभाव वह परभाव का दुर परभाव वह उन लोगों भी पढ़ेगा जो गरत तरीके से यूज कर रहे हैं रिजर्वेशन को जनरल लोग को क्या दिक्कत है रिजर्वेशन की जन इनके अंदर यह भावना डाल दी गई है कि रिजर्वेशन तुम से कुछ चीन रही है लेकिन वह चीन नहीं रही है वह बस यह कह रही है कि टेंपररी पीरिड के लिए एक रोटियम किसी को फालतू देंगे ताकि उसकी capability बन जाए वह तेरे साथ में आके खा ले इतना सा फ लो से वह कैसे करोगे जब आप रिजर्वेशन के खिलाफ नहीं बोलोगे यह बोलोगे कि वास्तों में रिजर्वेशन जो हकदार है उसको मिलनी चाहिए तो पारलेमेंट और जुडीशरी भी सोचेगी कि वाई सही में अब हम कुछ रिफॉम लेंगे नहीं तो जनरल कॉम आज की नेताओ को समझने और उन्हों 10 साल के लिए और बढ़ा दी क्या कर सकती हो नहीं तो प्रत bên लगए उजटे संके बनके बैठा वह है तिरको रीजर्वेशन क्यों बताओ ओधि तो So, digitization is very much required in the reservation to actually make reservation substantiate.